हेलो दोस्तों, आज हम लोग एक ऐसे नोटिफिकेशन के बारे में बात करने जा रहे हैं जो बहुत पहले आ चुका है, लेकिन बीच में सरकार उसको स्टॉप कर दी थी। जेएसएससी ने इसका नोटिफिकेशन निकाला, फॉर्म भरने का डेट भी निकाल दिया, अचानक उसको स्टॉप कर दिया कि अभी आप नहीं कर सकते। फिर से यह आदेश आया है कि अब आप इसमें फॉर्म भर सकते हैं, कोर्ट से क्लियर हो गया मामला, तो ये जल्द ही आपके पास आएगा। फॉर्म फिलअप करने के लिए जल्द ही सरकार का नोटिफिकेशन निकलने वाला है। तो बहुत सारे लोगों का डिमांड था, स्टार्टिंग में हमने वीडियो बनाया था इसके बारे में, लेकिन फिर वो वीडियो जो है वो सिर्फ सिलेबस को लेके था कि COMMERCE के बच्चे क्या पढ़ना चाहते हैं। लेकिन जब दोबारा से लग रहा है, आस हो रहा है, उम्मीद लग रहा है कि JTET वाला जो SAHAYAK ACHARYA का वैकेंसी था वो फिर से आएगा और जल्द आने वाला है, ऐसा उम्मीद है, क्योंकि कोर्ट से कुछ रास्ता क्लियर हुआ है, तो लग रहा है उम्मीद कि सरकार जल्द ही उसका नोटिफिकेशन निकालेगी, फॉर्म भरने का डेट निकालेगी और आप लोग फिर से फॉर्म भर सकेंगे। और इसके लिए कंडीशन था कि जो लोग जे पे JTET पास है यानी jharkhand tet पास है वही इसको भर सकते हैं। इसको सुपर टेट बोलिए या SAHAYAK ACHARYA बोलिए या सहायक, इसको हम लोग असिस्टेंट टीचर बोलिए या असिस्टेंट प्रोफेसर बोलिए, प्रोफेसर तो नहीं टीचर बोल सकते हैं हम। तो उसके लिए जो वैकेंसी नोटिफिकेशन आया था, जिसको हम लोग अलग अलग नाम से यहाँ जानते हैं, यहाँ लिखा है J T P T C C E, ये शॉर्ट में लिख दिया, ये पूरा इसका है jharkhand teacher प्राइमरी है ना, इसके बाद टीचर कंबाइंड कंपटीशन या कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्जाम लिखा है, ये पूरा इसका शॉर्ट में लिख दिया। यानी इसको हम लोग बोलते हैं झारखंड प्रशिक्षित प्राथमिक शिक्षक संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023। कुछ बात इसमें है जो आपको जानना चाहिए, बाकी तो नॉर्मल चीज़ रहता है जो हम लोग जानते ही हैं। जैसे ये सारी चीज़ें नॉर्मल है जो हम लोग जानते ही हैं सब कुछ। परीक्षा शुल्क हंड्रेड रुपीज़ है, ये आप देख लीजिए। लॉगिन कहाँ कर सकते हैं ये तो सब लोग जानते हैं, क्योंकि हमेशा आप जेएसएससी का फॉर्म भरते आ रहे हैं तो आपको दिक्कत नहीं है। परीक्षा शुल्क में कुछ लोगों को छूट है, ये पूरा कोटा दिया भाई, ये जो आपको देखना है, क्योंकि हम यहाँ आपको क्या समझाएंगे इसमें, ये तो आप जब अपने पास नोटिफिकेशन आएगा तो या तो डाउनलोड करके आप देखेंगे या तो प्रिंट करके उसको देख सकते हैं, तो ये आपके पास है। लेकिन हम लोग जो चले हैं बीच में हम लोग एक पेज नंबर में इंटर करते हैं जहाँ पे सिलेबस के बारे में डिस्कस किया गया, क्वेश्चन का पैटर्न के बारे में डिस्कस किया गया कि क्या क्वेश्चन का पैटर्न होगा, तो मैं वो आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ से देखते हैं, ये लिखा है वेतनमान प्राथमिक विद्यालय कक्षा एक से पाँच में इंटरमीडिएट प्रशिक्षित SAHAYAK ACHARYA की नियुक्ति हेतु, यानी जो लोग कक्षा एक से पाँच तक के लिए जाएंगे वो इंटरमीडिएट प्रशिक्षित SAHAYAK ACHARYA के लिए जाएंगे, और जो लोग एक से पाँच के लिए भरेंगे वो इस, इस कोटे में जाएंगे, यानी इंटरमीडिएट प्रशिक्षित SAHAYAK ACHARYA की नियुक्ति करेंगे, उनका सिलेबस अलग होगा, उनका एग्जाम का पैटर्न अलग होगा। और जो लोग उसके लिए पूरा कंडीशन दिया भाई है, उनका सैलरी लेवल भी दिया कि इंटरमीडिएट के लिए क्या होगा। लेकिन ज़्यादातर हम लोग चूँकि COMMERCE के स्टूडेंट रहे हैं तो COMMERCE वाले बच्चे ज़्यादातर स्नातक में जाएंगे, क्योंकि उसमें जाने का तो है नहीं उनके। अगर वो बीएड कर लिए तो उनके पास यही ऑप्शन होता है सिक्स टू एट में जाने का। तो बोलता है उच्च प्राथमिक कक्षा, जिसको हम लोग बोलते हैं स्नातक प्रशिक्षित SAHAYAK ACHARYA जो है सिक्स टू एट जाने के लिए यहाँ पे गणित और विज्ञान का शिक्षक को मिलेगा और सामाजिक विज्ञान का शिक्षक मिलेगा।
तो जो COMMERCE के स्टूडेंट है उनके लिए बेसिकली मैं बता दूं, बाकी के लिए तो अपना अपना है ही सब्जेक्ट वाइज। COMMERCE के स्टूडेंट को यहाँ सोशल साइंस मिलता है, यानी सामाजिक विज्ञान के शिक्षक बन सकेंगे वो। यहाँ पे देखिए बोला है निम्नलिखित विषयों में न्यूनतम तीन वर्षीय स्नातक या ग्रेजुएशन का आपके पास ऑनर्स पेपर होना चाहिए, जिसमें हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, पॉलिटिकल साइंस है, इकोनॉमिक्स है, समाज शास्त्र है, लेखा शास्त्र है और व्यापार अध्ययन है। यानी बिजनेस स्टडीज, अकाउंटेंसी और इकोनॉमिक्स, तीन सब्जेक्ट यहाँ पे आपके पास दिया है। और कुछ यहाँ भाषा से लिए रिलेटेड है कि भाषा के आचार्य सहायक कौन कौन बन सकते हैं। तो हम लोगों को जो बेसिकली देखना है वो ये नहीं देखना है। देखिए हम लोग अभी देख रहे हैं शैक्षणिक योग्यता क्या है, ये तो पढ़ने वाला चीज़ है, क्या क्या शैक्षणिक योग्यता होनी चाहिए। ये उम्र का ही दिया हुआ है कि कहाँ कितना उम्र होना चाहिए, तो बोलता है न्यूनतम इक्कीस साल होना चाहिए, अधिकतम के लिए सबका दिया। अनारक्षित और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए चालीस साल है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए और चाहे पुरुष अनुसूची में बयालीस है, और अगर हम लोग देखें अनारक्षित में महिला का तो तैंतालीस है, अनुसूचित जाति में पुरुष महिला दोनों का पैंतालीस है, अनुसूचित जनजाति में पुरुष महिला दोनों का पैंतालीस साल है। बाकी ये हम लोग देखेंगे आगे। पारा शिक्षकों के लिए बोलता है, पारा शिक्षकों के लिए अधिकतम उम्र की सीमा की गणना का प्रावधान अलग से किया गया, यानी पारा शिक्षक अगर आप हैं तो आपके लिए अलग से प्रोविजन दिया गया। लेकिन हम लोग जिस टॉपिक को डिस्कस करना चाह रहे हैं वो ये सब नहीं है। ये सब कहानी पढ़ने से जाति प्रमाण पत्र ये तो लोग पढ़ के अपना बना लेंगे। हम लोगों को बेसिकली देखना है कि इसका सिलेबस क्या है और सिलेबस में क्या-क्या हम लोगों को पढ़ना है। तो अगर सही से देखा जाए, अब आप लोग बोलिएगा सर क्या पलट रहे हो, ये देखिए ये हम लोगों का जो है ना, ये इंटरमीडिएट प्रशिक्षित SAHAYAK ACHARYA जो कि COMMERCE वाले के लिए है नहीं, वन टू फाइव बहुत कम लोग इसमें जाएंगे। हम लोग जो जाते हैं ज़्यादातर वो इंटर करते हैं हम लोग। ये देखिए स्नातक स्तरीय स्नातक प्रशिक्षित SAHAYAK ACHARYA के लिए जाएंगे। इसको समझिएगा, ठीक से समझिएगा बेसिकली, और फिर मैं बताऊंगा कि किसका क्लास स्टार्ट कब हो रहा है और क्या-क्या हम लोग सुविधा इसमें अवेलेबल करेंगे और कौन-कौन सा सब्जेक्ट आपको हम लोग पढ़ा सकते हैं, ये सारी जानकारी आपको यहाँ पे मिलेगी। तो बोलता है स्नातक प्रशिक्षित SAHAYAK ACHARYA के लिए मुख्य परीक्षा का विषय एवं पाठ्यक्रम। मुख्य परीक्षा के अंतर्गत चार पत्र होंगे, चार पेपर का एग्जाम आपको देना है। यह परीक्षा चार पालियों में, इन्हें चार शिफ्ट में लिया जाएगा, चार बार आपको चार शिफ्ट में ली जाएगी। सभी प्रश्नों के प्र, प्र, बोलता है सभी पत्रों के प्रश्नों की कठिनाई का स्तर जो है ग्रेजुएशन से नीचे रहेगा, यानी ग्रेजुएशन से ऊपर नहीं रहेगा, ग्रेजुएशन स्तर तक, स्तर तक रहेगा। परीक्षा का स्वरूप निम्नवत होगा। जो पेपर वन होंगे उसमें आपको बोलता है माध्यमिक परीक्षा के अनुसार एक मातृभाषा चुनना है, जिसमें से इतने सारे भाषा है, आप कोई भी चुन सकते हैं मातृभाषा एक। ये सिर्फ क्वालिफाइंग पेपर होगा, ये पेपर सिर्फ क्वालिफाइंग पेपर होगा, इससे हमारे रिजल्ट पर कोई असर नहीं पड़ेगा, बस हमको इसको क्वालिफाई कर देना। प्रश्न सौ पूछे जाएंगे, एक प्रश्न एक नंबर का होगा तो सौ नंबर आ गया। दो घंटे की परीक्षा होगी, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है इसमें, आप जो चाहें, ये क्वालिफाइंग पेपर है, इसको सिर्फ क्वालिफाई करना है। चलते पेपर टू में, पेपर टू में एक सब्जेक्ट आपको चुनना पड़ेगा जो jharkhand सरकार का कार्मिक विभाग या राजभाषा विभाग जो उसे अधिसूचित भाषा करता है उसको, तो ये देखिए यही भाषा अधिसूचित है jharkhand सरकार के कार्मिक या प्रशासनिक सुधार या राजभाषा विभाग द्वारा। एक तो एक पेपर आपको यहाँ पे लेना होगा, एक क्वालिफाइंग पेपर हो गया।
और एक पेपर आपको यहाँ रखना होगा हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू, संथाली, बंगला, इसमें से कोई एक पेपर रखना होगा। इसमें भी सौ नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, नेगेटिव नंबर इसमें भी नहीं है। सौ नंबर के सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, एक क्वेश्चन एक नंबर का तो सौ नंबर आ गया, तो दो घंटे की परीक्षा होगी। तीसरा पेपर है सामान्य ज्ञान और समसाइं सम सामायिकी के बारे में, समसामयिकी के बारे में पूछा गया। मतलब है कि आपको जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस के बारे में पूछा जाएगा कि आपके पास जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस है या नहीं है, उससे रिलेटेड है। इसमें भी सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, एक नंबर का एक क्वेश्चन होगा, सौ नंबर का इसमें भी आएगा, ये भी दो घंटे का एग्जाम होगा। जो पेपर फोर है वो मेन पेपर है, बाकी तो ये तीनों पेपर ऐसा है कि जो आप खुद भी पढ़ सकते हैं, यानी हिंदी का आप खुद भी पढ़ेंगे, अगर मैक्सिमम लोग हिंदी सेलेक्ट करेंगे, अगर खोटा उनका ठीक है खोटा सेलेक्ट करेंगे। और सामान्य ज्ञान जनरल जीके जीएस तो हम लोगों को नॉर्मली पढ़ना ही पढ़ना है। जो सबसे ज़्यादा मेहनत करना है वो इसमें पेपर फोर में। पेपर फोर में फर्स्ट पेपर है जो गणित और विज्ञान के शिक्षक बनेंगे उनके पास ये पेपर है। इसमें से क्यों तीन पेपर उनको देखना है। हम लोग चलते हैं सोशल साइंस में, ध्यान दीजिएगा सोशल साइंस में कितने सब्जेक्ट हैं अगर सही से देखा जाए तो। तो सोशल साइंस के जो शिक्षक बनने वाले लोग हैं उनको हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस, अर्थशास्त्र, इकोनॉमिक्स, समाजशास्त्र, सोशोलॉजी, अकाउंटेंसी और बिजनेस स्टडी, ये सब्जेक्ट हैं। टोटल सात सब्जेक्ट हैं, ध्यान दीजिएगा टोटल सात सब्जेक्ट हैं, यानी सात सब्जेक्ट का क्वेश्चन उनसे पूछा जाएगा, लेकिन उनको सात में से आंसर केवल तीन का करना है। जो उनको लगता है तीन सब्जेक्ट का वो आंसर कर सकते हैं। चॉइस दिया हुआ, ध्यान दीजिएगा, सात सब्जेक्ट के टोटल क्वेश्चन पूछे जाएंगे एक खंड में, जिसमें से पूरा प्रत्येक, इसमें प्रत्येक प्रश्न सात खंडों में विभक्त होगा, यानी जो प्रश्न होगा वो सात पार्ट में होगा, सातों सब्जेक्ट का प्रश्न होगा, उसमें से तीन ही का खंड का उत्तर देना है जो आपको लगता है। अगर आपको लगता है कि मेरा इकोनॉमिक्स ठीक है, बीएसटी ठीक है और अकाउंट्स ठीक है, तो आप ये तीनों का आंसर करेंगे। <clears throat> अगर किन्हीं को लगता है हिस्ट्री, ज्योग्राफी या पॉलिटिकल साइंस ठीक है, तो हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस करेंगे। तीन का आंसर करना होगा। इनमें प्रश्न पर में बोलता है कि तीन खंडों का आंसर करना ही पड़ेगा और इसके लिए कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है और आपको हर सब्जेक्ट में तैंतीस परसेंट लाना ही पड़ेगा, तब आपका मेरिट लिस्ट तैयार होगा। यानी जब तक आपका तैंतीस परसेंट नहीं आएगा तब तक आपकी मेधा सूची तैयार नहीं होगी। मेरिट लिस्ट तैयार करने के लिए आपको थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स लाना ही पड़ेगा। बिना थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स लाए आपका मेरिट लिस्ट तैयार नहीं होना होने वाला है। इसका मतलब आप जो सब्जेक्ट चॉइस करेंगे उसमें सोच समझ के चॉइस करेंगे। जो आपका कमांड वाला पेपर है ना, जिसमें आप थर्टी थ्री मार्क्स ला सकते हैं, उस पेपर को चुनेंगे तो आपके लिए जरूर फायदा होगा। तो ये है पेपर हम लोगों का फोर, जिसका सेकेंड में हम लोगों को सोशल साइंस के टीचर बनने के लिए ये पूरा कंडीशन दिया हुआ है। बाकी एक भाषा है जिसमें बहुत सारे लोग भाषा के शिक्षक भी बनते हैं सब अपने हिसाब से। अब इसका सिलेबस क्या होगा, देखिए यहाँ लिख भी दिया, पेपर वन जो है वो सिर्फ क्वालिफाइंग पेपर होगा, इसका कोई लेना देना नहीं, सिर्फ क्वालिफाई करिए। यहाँ लिख दिया इसका प्राप्तांक मेधा सूची के निर्माण हेतु नहीं जोड़ा जाएगा। पेपर वन क्वालिफाइंग पेपर होगा। पे, अच्छा, पेपर वन में कहाँ से क्वेश्चन पूछेगा, तो बोलता है जो आप भाषा चुनेंगे उसके अनुरूप क्वेश्चन पूछेगा। पेपर टू में बोलता है पाठ्यक्रम परिशिष्ट जो एट है उसके, सॉरी थर्टीन है उसके अनुसार आधार पर होगा। तो हम लोग नीचे देखेंगे परिशिष्ट थर्टीन में क्या लिखा हुआ है, कौन सा सिलेबस है। पत्र थ्री का पाठ्यक्रम इंटरमीडिएट प्रशिक्षित शिक्षक के लिए निर्धारित पाठ्यक्रम के अनुरूप होगा, यानी जो हम लोग ऊपर में पढ़े थे इंटरमीडिएट प्रशिक्षित शिक्षक के लिए निर्धारित पाठ्यक्रम वो सेम होगा, परंतु कठिनाई का स्तर जो है स्नातक स्तर तक होगा। पेपर फोर का पाठ्यक्रम जो है, सिलेबस जो है वो परिशिष्ट ध्यान दीजिएगा टेन और फोर फोर्टीन पर आधारित होगा, जो हम लोग नीचे पढ़ेंगे अभी। हम लोग देखेंगे फोर्टीन में क्या है, तो थोड़ा हम लोग लेके चलते हैं सिलेबस की तरफ। ये सब तो हिंदी, मैथमेटिक्स आ गया, बोटनी अब जूलॉजी इधर ही होगा, commerce, chemistry, organic chemistry, chemistry में भी बहुत ज़्यादा है, हिस्ट्री, सिविक्स, ज्योग्राफी। देखिए इकोनॉमिक्स का अगर आप पेपर चुनते हैं तो इकोनॉमिक्स में आपको ये सारे पेपर पढ़ना है, ये टॉपिक पढ़ना है। सबसे पहले पढ़ना है concept of micro and macro economics, दूसरा पढ़ना है demand and elasticity of demand, cardinal ordinal approach to consumer equilibrium जिसको कंज्यूमर सरप्लस बोलते हैं, ये सब आप पढ़ चुके हैं। कार्डिनल ऑर्डिनल अप्रोच के अंदर आप पढ़ते थे यूटिलिटी एनालिसिस, यूटिलिटी में आप पढ़ते थे, यहाँ यूटिलिटी एनालिसिस पढ़ते थे, और यहाँ पे भी आप पढ़ते थे, ये था यूटिलिटी एनालिसिस और ये था इंडिफरेंस कर्व, दोनों चीज़ें पढ़ते थे। इंडिफरेंस कर्व इसके अंदर यूटिलिटी, बाकी तो ये पढ़ते ही micro macro. Law of return के अंदर आप पढ़ते थे प्रोडक्शन, ये प्रोडक्शन फंक्शन जिसको हम लोग बोलते हैं, और price determination under perfect competition and monopoly market में पढ़ते थे कि कैसे हम इन मार्केट में प्राइस डिटर्मिनेशन करेंगे। Theory of the determination of rent, wages, interest and profit के बारे में पढ़ना है, concept and function of money, quantity theory of money, inflation deflation हम लोगों को पढ़ना है, function of central bank and commercial bank पढ़ना है, principle of maximum social advantage, causes of growth of public expenditure, ability to pay, theory of taxation, taxable capacity, public dept and and its redemption, last में पढ़ना बजट, और इसके नीचे है comparative cost of taxation, gain from international trade, और ये है पूरा इकोनॉमिक्स का सेकेंड पार्ट का पोर्शन। सबसे पहले इसमें इसमें हम लोगों को इंडियन इकोनॉमी के बारे में पढ़ना है। इसमें हम लोगों को क्या पढ़ना है, इंडियन इकोनॉमी के बारे में पढ़ना है कि इंडियन इकोनॉमी क्या है और कैसे कैसे इंडियन इकोनॉमी हम लोगों का डेवलप हुआ, क्या इंडियन इकोनॉमी के प्रॉब्लम्स है और कैसे इसको हम लोग सॉर्ट आउट करेंगे। ये सारे थीम्स हम लोगों को इसके अंदर पढ़ने हैं। साथ ही साथ हम लोगों का अकाउंटेंसी का सिलेबस है, थोड़ा वास्ट है अकाउंटेंसी का सिलेबस, लेकिन बहुत कुछ पढ़ा हुआ है। जैसे हम लोगों को इसमें फाइनेंशियल अकाउंटिंग एक पढ़ना है, फाइनेंशियल अकाउंटिंग के अंदर ये सारे टॉपिक्स पढ़ने हैं, hire purchase, consignment, branch, dissolution of partnership, नीचे फिर ब्रांच दे दिया, departmental, consignment, joint venture, depreciation, insolvency accounting, incomplete records, corporate accounting में आपको शेयर कैपिटल पढ़ना है, फाइनल अकाउंट पढ़ना है, valuation of goodwill, valuation of share, Amalgamation of company, holding company या parent company, cash flow statement, cost accounting के अंदर आपको पढ़ना है elements of cost, overheads, methods of costing के अंदर ये सारे मेथड्स पढ़ने हैं। यानी उठा के कहाँ से सिलेबस डालता है ना jharkhand भैया, ऐसा सिलेबस डाला लगता है बच्चा को यूपीएससी पास करना है। यूपीएससी में भी इतना टफ सिलेबस नहीं है, खाली बस कॉपी करना है, क्योंकि COMMERCE का सिलेबस तो बुझाता नहीं ना किसी को। अब आईएएस ऑफिसर कहीं सिलेबस बनवा रहा है, उसको तो COMMERCE कैसे नहीं बुझाता, कॉपी करो और पेस्ट मार दो, उठा के डाल दो, पढ़ते रहे बच्चा। पागल की तरह सिलेबस डाला, इतना बड़ा बड़ा सिलेबस आता है, ये तो नेट से भी ज़्यादा सिलेबस डाल दिया। अब बिजनेस स्टडी के अंदर आपको पढ़ना है बिजनेस इकोनॉमिक्स, देखिए पूरा कंटेंट डाल दिया उठा के। प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट आपको पढ़ना है पूरा मैनेजमेंट के अंदर। रिसर्च मेथोलॉजी पढ़ना है, देखिए रिसर्च मेथोलॉजी का पूरा सिलेबस डाला हुआ है। उसके नीचे आपको मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम एमआईएस पढ़ना है, एमआईएस आपका मैनेजमेंट का पार्ट है। एंटरप्रेन्योरशिप एंड स्मॉल बिजनेस पढ़ना है। उसके नीचे बिजनेस लॉ पढ़ना है आपको। बिजनेस लॉ में देखिए इतने सारे लॉ आपको पढ़ने हैं। सबसे पहले क्या पढ़ना है, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, दूसरा पढ़ना है पार्टनरशिप एक्ट, तीसरा पढ़ना है नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट और चौथा पढ़ना है, अच्छा नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट दो बार दे दिया, जबकि यहाँ गलती होना चाहिए। पार्टनरशिप एक्ट यहाँ देखिए नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट उन्नीस सौ बत्तीस दे दिया, जबकि उन्नीस सौ इक्यासी में, अठारह सौ इक्यासी में बना था। ये गलत लिखा है, पार्टनरशिप एक्ट 1932 होना चाहिए, ठीक है, ये गलत लिखा हुआ है यहाँ पे, नेगोशिएबल नहीं, 1932 में पार्टनरशिप एक्ट है। ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट पढ़ना, जिसके अंदर आपको ये सारे टॉपिक्स पढ़ने हैं। सिक्योरिटी एंड पोर्टफोलियो मैनेजमेंट पढ़ना है, जिसके अंदर ये टॉपिक्स पढ़ने हैं, और इंडस्ट्रियल रिलेशन पढ़ना है, जिसके अंदर ये सारे टॉपिक्स पढ़ने हैं, और बिजनेस एथिक्स लास्ट में है, जिसके अंदर ये सारे टॉपिक्स पढ़ने हैं। तो इतने सारे टॉपिक्स हम लोगों को पढ़ना है। तो अगर आप चाहेंगे तो COMMERCE के स्टूडेंट होने के नाते अगर आपका लगता है कमांड हमारा है, तो आप accounts, business study, economics subject चुन सकते हैं। और अगर किसी और सब्जेक्ट में कमांड है तो एक पेपर आप साइड का रख सकते हैं, लेकिन एक दो पेपर तो अपना रखना ही पड़ेगा जिसमें आपका ज़्यादा कमांड है, जिसमें आप अच्छा कर सकते हैं, वो पेपर आपको खुद चुनना होगा और बढ़िया पेपर आपको रखना होगा। और हम लोग इस सिलेबस का क्लास जल्द ही स्टार्ट करने वाले हैं और हम लोग मंडे को फिर से LIVE CLASS लेंगे। मंडे का मतलब होता है कल से, मंडे मतलब कल से ही हम लोग इसका लाइव सेशन शुरू कर देंगे। कल से हम लोग LIVE CLASS स्टार्ट कर देंगे 9 अक्टूबर से। इसका टाइमिंग हम लोग शेड्यूल करके आपको बता देंगे कि कैसे है। अगर आप चाहते हैं एडमिशन करवाना तो आप अपने मेरे यहाँ एडमिशन लेके और इस कोर्सेस में ज्वाइन कर सकते हैं। इस कोर्सेस का, इस, इस कोर्सेस को मेरे एप्लीकेशन पे Commerce World Hazaribag का जो ऐप, ऐप है उस पर अपलोड कर दिया गया, पब्लिक कर दिया गया, वहाँ से भी आप खरीद सकते हैं। क्या करना होगा तो आप प्ले स्टोर में जाएँगे, Commerce World Hazaribag सर्च करेंगे और सर्च करने के बाद आपको जो Commerce World Hazaribag का ऐप है उसको इंस्टॉल करना है, उसमें अपना नंबर डाल के लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद स्टोर दिखेगा, स्टोर में जाइएगा तो ऊपर में आप सर्च करिएगा सर्च बॉक्स में टेट के नाम पर कि टेट कॉमर्स, तो आपको मिल जाएगा ये सिलेबस और आप वहाँ से बाई कर सकते हैं, परचेस कर सकते हैं। अगर आपको फिर भी दिक्कत है तो आप मुझे मेरे नंबर पर, चूँकि मेरा नंबर भी आपके पास रहता है और यह वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मेरा नंबर दिया रहता है, तो मुझे मेरे नंबर पे व्हाट्सअप करेंगे, मैं आपको लिंक भेज दूंगा, आप वहां से खरीद सकते हैं। जैसे आप व्हाट्सअप करते हैं, मैं, आप मेरे तरफ से रिस्पॉन्स में यानी रिप्लाई में बहुत सारे लिंक जाएंगे, उसमें एप्लीकेशन लिंक होगा, यूट्यूब चैनल, टेलीग्राम, है ना, सारे लिंक्स होंगे, तो उसमें से भी जाके एप्लीकेशन लिंक में क्लिक करके आप एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। और अधिक जानकारी के लिए मुझे कॉन्टैक्ट कर लें। Thank you.